मशरूम की सब्जी आपने कई बार बनाई होगी और खाई भी होगी, लेकिन आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ लहसुनिया मशरूम की रेसिपी। आज की इस सब्जी को हम कुकर में बनाएंगे और मात्र 15 मिनट में ये सब्जी बनके तैयार हो जाएगी बिना किसी तामझाम के। और इस सब्जी का जो स्वाद है ना वो आपके मुंह से नहीं जाएगा अगर आपने एक बार इसे बना के खा लिया।
तो चलते हैं आज की इस रेसिपी को बनाने के लिए।
सब्सक्राइब बटन दबा के मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो को आप सबसे पहले देख सकें। सब्जी बनाने के लिए यहाँ पे मैंने दो पैकेट मशरूम लिया है। वेट से देखा जाए तो ये 400 ग्राम मशरूम है। एक पैकेट में 200 ग्राम मशरूम होता है और इसे मैंने पानी से अच्छे से धो लिया है। उसके बाद मैंने इसे पानी में ही डाल दिया था ताकि ये काला ना पड़े। तो नीचे वाला हिस्सा अगर आपको थोड़ा सा हार्ड या फिर ख़राब लग रहा है तो उसे काट के हटा दें। उसके बाद इसे दो टुकड़ों में काट लें। तो अगर मशरूम मीडियम साइज का है तो उसके दो टुकड़े करें और अगर मशरूम ज़्यादा बड़ा है तो उसके चार टुकड़े कर लें। क्योंकि हम आज की इस सब्जी को कुकर में बना रहे हैं ना तो मशरूम के थोड़े हम बड़े पीसेस रखेंगे, क्योंकि मशरूम जब गल जाता है ना तो उसका साइज़ पहले से काफ़ी छोटा हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने सारे मशरूम को काट के तैयार कर लिया है। तो हम इसे पानी में ऐसे ही छोड़ देंगे और जब हम सब्जी बनाएंगे ना तो पानी में से निकाल के डायरेक्ट कुकर में डाल देंगे। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट प्रोसेस के लिए। अब आप यहाँ पे मिक्सी का जार ले लें और 15 से 20 यहाँ पे छिली हुई लहसुन की कलियाँ डालेंगे। इसी के साथ आप चार हरी मिर्ची तोड़ के डाल दें और मिर्ची का अनुपात आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं जितना आप तीखा खाना पसंद करते हैं। अब हम क्या करेंगे कि जार का ढक्कन लगा के इसे दरदरा पीस लेंगे, पानी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो लहसुन मिर्ची को यहाँ पे मैंने मिक्सी में दरदरा ग्राइंड कर लिया है। चाहे तो आप इसे कूटने वाला जो आता है ना उसमें दरदरा कूट भी सकते हैं। अब आपको यहाँ पे डालना है थोड़ा सा धनिया। तो धनिया को इस प्रकार से आप रफली तोड़ के डाल दें और इसे भी हमें मिक्सी में डाल के दरदरा ग्राइंड कर लेना है। ध्यान रखिएगा कि इसे हमें पीसना नहीं है। जब आप इसे दरदरा कूट के डालेंगे ना तभी जाके सब्जी का स्वाद निखर के आएगा। तो यहाँ पे लहसुन मिर्ची और हरा धनिया दरदरा ग्राइंड हो गया है और अगर ये थोड़ा सा मोटा है ना तो भी काम चलेगा, क्योंकि जब हम इसे कुकर में बनाएंगे ना तो ये सब पक जाएगा। तो अब हम चलते हैं सब्जी को बनाने के लिए। सब्जी बनाने के लिए स्पेशली आप यहाँ सरसों तेल का इस्तेमाल करिएगा, सब्जी का स्वाद बहुत लाजवाब आएगा। तो लगभग चार बड़ी चम्मच यहाँ पे मैंने सरसों का तेल डाल दिया है। तेल को यहाँ पे आप अच्छे से गर्म कर लें ताकि सरसों तेल का जो कच्चापन होता है ना वो निकल जाए। जैसे ही तेल गर्म हो जाए यहाँ पे आप दो तेजपत्ता डाल दें, एक दालचीनी का टुकड़ा, दो छोटी इलायची, आधा छोटा चम्मच साबुत जीरा। और जब भी आप इलायची डालें, छोटी इलायची हो या फिर बड़ी, हमेशा आगे से खोल के डालें, नहीं तो तेल में जाते ही ना इलायची फट जाती है। तो जीरा यहाँ पे हमारा अच्छे से चटकने लगा है। तो अब आपको यहाँ पे डालना है दो मीडियम आकार के कटे हुए प्याज। प्याज को डाल के आपको तब तक भुनना है जब तक कि प्याज आपकी हल्की सी सुनहरी होना शुरू ना हो जाए। गैस का आंच मीडियम रखें।
तो प्याज यहाँ पे हल्की सी सुनहरी होना शुरू हो गई है। इससे ज़्यादा प्याज को नहीं भुनेंगे, नहीं तो क्या होगा ना, बहुत ज़्यादा अगर प्याज सुनहरा हो जाता है ना तो प्याज में थोड़ी सी कड़वाहट आ जाती है, जिसकी वजह से सब्जी का स्वाद ख़राब हो जाता है। तो अब हम यहाँ पे लहसुन, मिर्ची और धनिया जिसको हमने दरदरा कूट के रखा था ना, वो डाल देंगे। प्याज के साथ लगभग एक मिनट तक धीमी आंच पे इसे भुनेंगे। तो सभी चीज़ें यहाँ पे अच्छे से भुन गई हैं। अब हम क्या करेंगे कि यहाँ पे दो मीडियम आकार का कटा हुआ टमाटर डाल देंगे। गैस का आंच बिल्कुल धीमा ही रखेंगे और इसी के साथ हम बाकी मसालों को ऐड कर लेंगे। तो एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप हल्दी पाउडर डाल दें, डेढ़ छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक छोटा चम्मच यहाँ पे मैं कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ, इससे सब्जी में कलर बहुत अच्छा आता है। आधा छोटा चम्मच यहाँ पे आप जीरा पाउडर डाल दें और स्वाद के अनुसार नमक भी हम यहीं पे डाल देंगे ताकि टमाटर हमारे जल्दी पक जाएं। तो मैं यहाँ पे डेढ़ छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। एक छोटा चम्मच यहाँ पे आप चिकन मसाला पाउडर डाल दें। अगर आपके पास चिकन मसाला पाउडर नहीं है तो इसकी जगह आप गरम मसाला पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब आप इसे दो से तीन मिनट तक भून लें ताकि टमाटर अच्छे से गल जाएं और जो मसाले हैं ना वो भी इसी के साथ अच्छे से भुन जाएं। तो मसालों को भूनते समय हमने बिल्कुल भी पानी का इस्तेमाल नहीं किया था, इसलिए आप इसे धीमी आंच पे ही भुने, नहीं तो मसाले आपके जलने लगेंगे। टमाटर में भी अपना काफ़ी पानी होता है, तो जैसे जैसे टमाटर गलता जाएगा उसमें का जो पानी निकलेगा उसी के साथ ये मसाले भुन जाते हैं। तो अब आप यहाँ पे कटा हुआ मशरूम डाल दें क्योंकि मसाले यहाँ पे हमारे अच्छे से भुन गए हैं। तो मसाले के साथ यहाँ पे आप जब मशरूम को मिक्स करेंगे ना तो थोड़ी ही देर बाद देखेंगे कि इसमें से पानी निकलना शुरू हो गया है। तो गैस का आंच आप यहाँ पे मीडियम कर दें और दो तीन मिनट तक मसाले के साथ मशरूम को भून लें। तो यहाँ पे मशरूम को भूनते हुए मुझे तीन मिनट हुए और आप देख सकते हैं मशरूम में से कितना सारा पानी निकला है। तो आज हम लहसुनिया मशरुम बना रहे हैं ना, तो लहसुन का इस्तेमाल हम थोड़ा ज़्यादा ही करेंगे। तो यहाँ पे दो गोटा लहसुन आप डाल दें। जब ये पक जाएगा ना और जब आप खाएंगे ना तो आपके मुंह से स्वाद इसका नहीं जाएगा। इसी के साथ चौकोर आकार में कटा हुआ एक मीडियम आकार का प्याज डाल दें। अगर आप बैचलर हैं ना तब भी आप इस सब्जी को बहुत ही आसानी से बना के तैयार कर सकते हैं। तो लहसुन और प्याज डालने के बाद आपको यहाँ पे बहुत ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं है। हाई फ्लेम पे एक मिनट इसे मिक्स कर लें और उसके बाद आप यहाँ पे पानी ऐड कर लें। तो आज की सब्जी को मैं थोड़ा ग्रेवी वाला बना रही हूँ, तो मैं यहाँ पे एक कप पानी डाल रही हूँ। अगर आप सब्जी को लटपटी बनाना चाहते हैं ना तो आप यहाँ पे एक कप की जगह आधा कप पानी का इस्तेमाल करें। तो बस अब आप यहाँ पे क्या करें कि कुकर का ढक्कन लगा दें और मीडियम आंच पे इसमें चार सीटी लगने के लिए छोड़ दें।
अब आप गैस बंद कर दें और जब इसका प्रेशर निकल जाए ना तब आप कुकर का ढक्कन खोलें। और यहाँ पे आप सब्जी देखिए कितनी लाजवाब हमारी सब्जी दिख रही है। और इसका जो ग्रेवी है ना, यहाँ पे अभी आपको थोड़ा सा पतला लग रहा है, लेकिन जैसे ही सब्जी थोड़ी सी ठंडी होगी ना, ग्रेवी इसकी पहले से काफ़ी गाढ़ी हो जाएगी। इसमें जो हमने चौकोर प्याज लास्ट में काट के डाला था वो भी यहाँ पे गल गया है, लेकिन उसकी वजह से इसमें जो स्वाद है ना बहुत लाजवाब आता है। और जब आप इस लहसुनिया मशरूम को बना के खाएंगे ना तो हर बार मशरूम की सब्जी को ऐसे ही बना के खाना पसंद करेंगे। धनिया हमने इसमें पहले ही ऐड कर दिया था तो लास्ट में इसमें हरी धनिया डालने की ज़रूरत नहीं है। चलते हैं अब हम इसे फटाफट से सर्व करने के लिए। आज की इतनी सब्जी में परिवार के तीन से चार लोग बहुत ही आराम से खा लेंगे। रेसिपी बनाने में अगर कोई भी समस्या आए तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं जल्द से जल्द आपके सवालों का जवाब दे सकूं। सर्व करने से पहले इसमें थोड़ा सा आप बटर ज़रूर डालिएगा, सब्जी का स्वाद दुगना हो जाएगा। तो मैं चलती हूँ इस सब्जी का आनंद उठाने अपने परिवार के साथ। आपका बहुत बहुत धन्यवाद अपना कीमती समय मुझे देने के लिए। मिलते हैं एक और नई रेसिपी के साथ recipe mantra में। तब तक के लिए बाय बाय।